अभी नई आदेश जारी किये हैं जिसके मुताबिक आठ तारिक से देश भर में रेस्टरॉं खोले जाएंगे, मौल्स खोले जाएंगे और धार्मिक स्थान खोले जाएंगे दिली सरकार भी उन्ही केंदर सरकार के उन्ही आदेशों के मुताबिक कल से दिली में रेस्टरॉं, मौल्स और धार्मिक स्थान खोलने जा रही है लेकिन जब ये खोले जाएंगे तो वहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग के क्या-क्या स्टेप्स उठाने होंगे, मास्क पहनना होगा जितने भी एहतियात बरकने के लिए केंदर सरकार की एक्सपर्ट्स ने, केंदर सरकार ने जो आदेश दिये हैं, उन सारे स्टेप्स को दिली सरकार लागू करने जा रही है और वो ओर्डर अभी थोड़े देर के बाद लागू हो जाएंगे लेकिन दिली में होटेल्स और बैंकेट हॉल्स को अभी नहीं खोला जा रहा है क्योंकि दिली में बढ़ते हुए कोरोना के केसिस को ध्यान में रखते हुए आने वाले समय में हो सकता है हमें कई होटेल्स और बैंकेट हॉल्स को हॉस्पिटल्स के साथ अटैच करके उनको हॉस्पिटल्स में कनवर्ट करना पड़े इसके मद्दे नजर अभी होटेल्स और बैंकेट हॉल्स को नहीं खुला जा रहा है धीरे धीरे हम सब लोगों ने मिलके अपनी अर्चेवस्ता तो खोल ली बहुत सारी धील दी दे दे दी लॉकडाउन के अंदर लेकिन लॉकडाउन में धील देने का ये मतलब नहीं है कि करोना खतम हो गया करोना भी बड़ी तेजी से बढ़ रहा है इसलिए मेरी अब सब लोगों से हाथ जोड के विंती है कि जो भी इहतियात बरतने के लिए तीन चीजे बार बार कही जा रही है सोशल डिस्टेंसिंग बरते हैं मास्क पहने मैं देखता हूँ कि कई लोग घर के बाहर निकल रहे हैं बिना मास्क पहने हुए मास्क पहन के आप किसी पर एहसान नहीं कर रहे हैं मास्क पहन के आप अपने उपर एहसान कर रहे हैं अगर आप एहतियात बरतेंगे तो आप करोना से बच सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और बार बार हाथ को धोना ये तीन चीजे अपने को अच्छे से करनी है लेकिन मेरी सक्त से जादा बड़ी विंती बुजर्गों से है सभी बुजर्गों से मेरी हाथ जोड़ के विंती है आप ये मान के चले कि आपके लिए लॉकडाउन खतम नहीं हुआ अभी भी आपके लिए लॉकडाउन है और आपके लिए तो और ज़्यादा लॉकडाउन है सकती से लॉकडाउन करना है मानलीजे आपके घर में आपके बच्चे हैं थोड़ दिन के लिए बच्चों से इंटरेक्ट करना बंद कर दीजे अपने घर के अन्य सदस्यों से इंटरेक्ट करना बंद कर दीजिए एक ही कमरे में रहिए अगर जरूरत है तो एक बारी बाहर राउंड लगा आईए लेकिन किसी के साथ भी इंटरेक्ट मत कीजिए किसी भी तरह से बुजर्ग सबसे ज़्यादा जितनी मौते हो रही है उनमें सबसे ज़्यादा बुजर्ग है तो मेरी आपसे जो बुजर्ग हैं और जिनको को मॉर्बिडिटी जो कहते हैं कैंसर है या डाइबिटीज है या सांस की बिमारी है इन लोगों को ज्यादा एहतियात बरतने के जरूरत है पिछले हफ़ते मैंने आप सब लोगों से एक और चीज़ है कल से दिल्ली के बॉर्डर्स खोले जा रहे हैं एक हफ़ता पहले हमने दिल्ली के बॉर्डर्स सील किये थे इसलिए क्योंकि हमें ये लग रहा था कि अगर दिल्ली बॉर्डर्स खोल दिये तो देश भर से जो मरीज आएंगे और दिल्ली के अस्पतालों में इलाज कराएंगे उससे दिल्ली के अस्पताल अभी जो करोना का इलाज कर रहे हैं क्या उसको बर्दाश्ट कर पाएंगे क्या उस बर्डन को बर्दाश्ट कर पाएंगे इस वज़े से बॉर्डर्स को सील किया गया था कल से दिल्ली के बॉर्डर्स को खोला जा रहा है साथ ही अभी कैबिनेट की मीटिंग हुई और ये निरने लिया जाग गया है कि पिछले हफ़ते हमने दिल्ली के लोगों से पूछा था हमने दिल्ली के लोगों के सामने ये प्रश्न रखा था हमने दिल्ली के लोगों से ये पूछा था कि अभी तक कोरोना होने तक मार्च के महीने तक दिल्ली के सारे अस्पताल पूरे देश के लोगों के लिए खुले रहते थे दिल्ली के लोगों ने कभी अपने देश के लोगों का इलाज करने से मना नहीं किया किसी भी वक्त हमारे दिल्ली के सारे अस्वतालों में लगबग 60-70% मरीज दिल्ली के बाहर से देश भर से लोग आए हुए होते थे हमने कभी मना नहीं किया लेकिन इस वक्त दिल्ली खुद बहुत बड़ी समस्या में है दिल्ली में करोना के केस बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और उसके इंतजाम करने के लिए दिल्ली सरकार आपकी सरकार बेड्स का इंतजाम कर रही है चारो तरफ अस्पतालों में बेड्स का इंतजाम कर रही है ऐसी स्थिती में अगर हमने दिल्ली के अस्पताल पूरे देश के लोगों के लिए खोल दिये तो दिल्ली के लोगों को जब करोना होगा तो वो कहां जाएंगे इस पे हम लोगों ने जनता से विचार मांगे थे साड़े साथ लाख लोगों ने अपने सुझाव भीजे और नब्बे प्रतिशक से ज़्यादा लोगों का यही कहना था कि करोना करोना तक जब तक करोना है दिल्ली में तब तक दिल्ली के अस्पताल केवल दिल्ली वालों के लिए रिजर्व होने जाएं उसके बाद हम लोगों ने पांच डॉक्टर्स की कमिटी बनाई बड़े-बड़े डॉक्टर्स थे डॉक्टर महेश वर्मा वाइस चांसलर है आई पी निवरस्टी के डॉक्टर सुनील कुमार मेडिकल डिरेक्टर है जी टीवी हॉस्पिटल के डॉक्टर अरुन गुप्ता ये प्रेजडेंट है डेली मेडिकल कांसल के डॉक्टर आरके गुप्ता ये एक्स प्रेजडेंट है डेली मेडिकल एसोसियेशन के डॉक्टर संदीब गुधी राजा ये ग्रुप मेडिकल डिरेक्टर है मैक्स हेल्थ केर के इन पांच लोगों की कमिटी ने विचार विमर्श करके और दिल्ली की जो मेडिकल इंफरसेक्चर है हेल्थ इंफरसेक्चर है उस पे नज़र डालके उसको सारे को एसेस करके उन्होंने अपनी रिपोर्ट दिया और रिपोर्ट में और बहुत सारी चीज़े हैं लेकिन उनका ये कहना है कि अगर दिल्ली के दिल्ली में इस वक्त करोना की केसिस बहुत जादा बढ़ रहे हैं और जून के अंत तक दिल्ली को लगबग 15,000 बेड्स की जरूरत होगी ये कहां से आएंगे तो इसलिए उनका ये उसाजाव है कि दिल्ली के सारे अस्पताल केबल दिल्ली के लोगों के लिए कुछ महीनों के लिए होने चाहीए चीजों पे आज कैबनेट ने गौर किया भी थोड़ी दे पहले हमारी कैबनेट की मीटिंग थी और कैबिनेट ने गाओर करके ये निर्ने लिए आए कि हमें एक संतुलन बनाने की ज़ूरत है दिल्ली सरकार में दस हजार बैड़ है केंद्र सरकार में भी दस हजार बैड़ है तो एक तरफ कल से हम बौडर्डर tenant खोल देते हैं बॉाड़्रों को खूलने के बाद दिल्ली सरकार के जो डिल्ली सरकार के जो ऐस्पताल है, वो ऐस्पताल केवल डिल्ली के लोगों के लिए रिजर्व होने चाहि welding in schon सरकार के जो इस्पघारने उसमें भी 10,000 वहां पे कोई भी देश भर से आकर अपना प्राइज करा सके उसके उपर दिल्ली सरकार कोई आदेश नहीं पारित करी उसके उपर कोई तो जयसे आज वेवस्ता है की केंदर सरकार के अस्पतालों में कोई भी जाके इलाज कराता है किंद्र सरकार के अस्पताल सब के लिए खुले रहेंगे प्राइवेट अस्पताल केवल दिल्ली वालों के लिए रिजर्व रहेंगे कोरोना कोरोना तक लेकिन कुछ प्राइवेट अस्पताल ऐसे हैं जो स्पेशल किसम की सर्जरी करते हैं जो सर्जरी बाकी देश भर में अविलेबल नहीं है और लोगों को अपनी जान बचाने के लिए दिल्ली आना पड़ता है जैसे ऑंकोलोजी सर्जरीज हैं ट्रांस्प्लांटेशन हैं नियूरो सर्जरीज हैं इस किसम की कुछ सर्जरीज जो कुछ चंद अस्पताल करते हैं उन सर्जरीज के लिए देश भर से लोग अगर दिल्ली आके अपनी सर्जरी करवाते हैं वो पूरे देश के लोगों के लिए खुला रहेगा तो मुझे लगता है कि एक balance है जिसमें दिल्ली वालों के हितों की भी रक्षा होगी और देश भर से अपने जो नागरिक दिल्ली आकर अपना इलाज कराना चाहते हैं उनके हितों की भी रक्षा होगी बहुत बहुत शुक्रे